हेलो स्टूडेंट्स, वन्स अगेन वेलकम टू दा अधित्य क्लासेज। हम अपने प्रीविएस वीडियो में पर्सनेलिटी टॉपिक का इंट्रोडेक्शन देख चुके हैं, पर्सनेलिटी इज सम् टोटल ओफ ट्रेट्स। और हमने देखा कि तीन बड़े ऐसे फेक्टर ह है, situation, environment और heredity जिनका पर्सनेलिटी पर डारेक्ट इंपेक्ट आता है। मैसेल्फ डॉक्तर विनीत माथूर हम अपने चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं और discuss करते हैं एक MBTI framework इसको हम बोलते हैं मायर्स-ब्रिक्स टाइप इंडिकेटर तो यहाँ पे दो researcher हुए, एक थी आपके Catherine Cook Briggs और उनकी जो daughter थी Isabelle Briggs मायर। इन दोनों ने मिलके कुछ research conduct की और ये Americans थे दोनों और बहुत सारे लोगों को personality traits के बारे में कुछ questions पूछे और फिर इन्होंने जो है वो चार ऐसे characteristics निकाले और चार उनके opposite तो total हो जाएंगे आठ different characteristics निकाले जिन पे broadly people जो है वो एक दूसरे से differ करते हैं तो उसमें से जो इन्होंने first character find out किया characteristic find out किया वो था introvert और उसके फिर opposite हो जाएगा extrovert तो आप इसको ऐसे बोल दीजिए extrovert introvert extrovert are the people जो थोड़े से social हैं सबसे बात करना पसंद करते हैं और बहुत जल्दी घुल मिल जाते हैं और उनकी सबसे friendship हो जाती है और introvert नॉर्मली थोड़ा shy nature के होते हैं और वो कम बोलना पसंद करते हैं इतना जल्दी वो घुलनी पाते हैं थोड़ा सा चुप रहना वो पसंद करते हैं अब important बात यह है कि हमेशा हमको ध्यान में रखना है कि हम यह सब क्यों पढ़ रहे हैं आप देखेंगे कि normally sales job के लिए जो है वो extrovert person ज्यादा better रहते हैं क्योंकि जब कभी भी वो new client handle करते हैं या पुराने customers से भी उनकी बात होती है तो extrovert person बहुत सारी बातें करेगा सब कुछ discuss करेगा बैठे बैठे उनके friends के बारे में पूछने लग जाएगा और हो सकता है उनके relatives के बारे में पूछने लग जाए customers के और ऐसे ऐसे बातों बातों में पता चलता है कि कुछ common friends कुछ common relative निकल जाते हैं और कई वार जो है वो non में जानकर निकल जाती है और आपके multiple products sell out हो जाते हैं या at least आपने customer के पास बातें करके बैठने का time निकाल लिया कि आप उस बीच में अपना product भी explain करना start कर देते हैं तो mostly extrovert persons are good for these kind of job वेराज CA है auditor है यह लोग थोड़े से introvert होने चाहिए ताकि यह अपनी clients की अपनी जो companies cases इनके पास में उनका जिक्र यह ज्यादा लोगों से नहीं करते हैं जो next criteria है वो है sensing versus intuitive sensing people कुछ ऐसे होते हैं जिनको इस तो हर काम की complete details ही होती है दूसरा उनको बड़ा orderly काम करना पसंद होता है जैसे आपने कभी इस चीज को feel किया कि as a student college के अंदर जो भी time table है आपका की second lecture वाले sir maim जो है वो थोड़ा सा पहले आ गए और उन्होंने first lecture में पढ़ा लिया तो मैंने अपनी teaching life में इस चीज को feel किया है कि कुछ बच्चे अचानक से थोड़ा सा hesitate से हो जाते हैं या uncomfortable feel करते हैं अरे अभी तो उन वाले sir का lecture था सम्हाव आप बोलिए कि वो मतलब उस order के में अपने आपको ढाल चुके थे and second even teachers के साथ में भी ऐसा होता है कि अगर आपको बोला जाए कि आप जो है वो यह वाला lecture अभी ले लीजिए तो वो कुछ uncomfortable हो जाते हैं कि नहीं अभी अमारी यहां पे class नहीं है second जो है वो है आपके intuitive that means वो spontaneous होते हैं और वो अपने unconscious process पर बिलीव करते हैं इतना जादा order से उनको कोई मतलब नहीं होता है then comes thinking versus feeling जो गोविंदा साब है film actor उनकी एक movie थी परदेशी भाबू उनका एक super hit dialogue मेरे को हमेशा याद रहता है कि दिल हमेशा left में होता है लेकिन होता जरूर right है लेकिन वो होता right है तो आप देखिए कुछ लोग जो है वो हर बात में logic से काम करते हैं दिमाग लगा के वो काम करते हैं whereas कुछ people होते हैं जो feelings पे काम करते हैं emotions based उनका working रहता है एंड जो next criteria है वो है judging versus perceiving यह once again जो है वो कुछ sensing versus intuitive type कई है judging में अगर once again order पसंद होता है और उनको हर चीज पे control चाहिए होता है मतलब बिलकुल uncontrolled चीजों को वो handle नहीं कर पाते हैं और कुछ लोग होते हैं जो की perceiving nature के होते हैं मतलब flexible and spontaneous होते हैं उनको जो भी situation के अंदर काम करना पड़े वो थर लेते हैं तो यह हमारा model था इनका नाम था MBTI मायर ब्रिक्स टाइप इंडिकेटर इन्होंने यह एक mother-daughter combination था और इन्होंने चार different characteristics या traits बताए जिनके opposite चार traits और हैं तो ऐसे हो गए total मिलाके 8 traits इन्होंने हमसे डिसकस किये एक और model इसी reference में है the big five model by john bearden उन्होंने पांच basic traits बताए about personality जिस पे लोग एक दूसरे से differ करते हैं उसमें first trait once again वो ही है एक्स्ट्रोवर्ट जो मैंने आप से discuss किया कि वो social होते हैं और उनको बड़े company पसंद होती है गप्पे लगाना और यह सब पसंद होता है एक important character उन्होंने दिया that was agreeableness बहुत सारे ऐसे motivational lectures और net पे आप पढ़ेंगे कि हमको no बोलना आना चाहिए लेकिन यहां मैं आपसे एक just opposite बात आपको बोल रहा हूं कि आप cooperative होने चाहिए आपको yes बोलना आना चाहिए कि आप किसी का साथ देने के लिए आप हाँ भर रहे हैं at least तो agreeableness जो है जो agreeableness criteria में high होते हैं वो mostly cooperative होते हैं वो लोगों के साथ काम भी करते हैं और सब trusting लोग वो होते हैं और agreeableness अगर low है तो वो normally लोगों से disagree रहते हैं वो किसी भी बात के लिए नहीं मानते हैं और जैसा हम इंडिया में करते हैं कि यह नहीं हो सकता यह मैं नहीं करूंगा इस type के लोग जो है वो agreeableness criteria में थोड़े से low होते हैं फिर जो है वो है conscientiousness that means reliability आप कितने reliable हो आपने बहुत सारे अपने friends family members colleagues ऐसे देखे होंगे जिनको आपने कोई काम बताया है तो आप मान लो कि वो नहीं होगा वो बिल्कुल भी बरोशे मंद नहीं होते that means वो reliable criteria के अंदर low है whereas हमको थोड़ा सा highly reliable and responsible होना चाहिए कि अगर हमको कोई काम बताया गया है कुछ task assign किया गया है तो वो हम task time sir complete करें respond करें भी कहां तक काम हुआ है at least भरोशा ओ लोगों को कि उसको बताया गया है तो वो काम करेंगा एक चीज है that is emotional stability और ये jobs में आज के time में बहुत ज़्यादा required है बहुत सारे लोग थोड़े से emotional होते हैं और वो stress situations में tense situation के अंदर तूट जाते हैं और बहुत सारे job ऐसे हैं जहां पर हमको बहुत ज़्यादा emotionally stable होना पड़ेगा जैसे for example जो police का job है या जो doctors का nursing staff का job है आपने बहुत वास सुना होगा accident की site पे से आप multiple dead bodies recover करते हैं या फिर खून खराबे से भरेवे जो घायल लोग होते हैं उनको बचा के लेके आते हैं तो या फिर आपने cricket में भी देखा होगा के mostly South Africa के cricket team 10s matches के अंदर last में बिखर जाती है और वो match हार जाते हैं तो emotionally आप कितना stable है वो भी एक जो है वो हमारी personality का एक important trait है then comes openness to experience that means आप कुछ भी नया सीखने के लिए कितने ready है आप चाहे तो वो नया सीखने की बात कर सकते हैं आप कोई challenging assignment की बात कर सकते हैं कि आप जहां पे कुछ नया सीखने के लिए तैयार हैं लेकिन अगर आप openness to experience में low score करते हैं तो that means you are not ready for the new things आप इतने ज़्यादा open नहीं हैं आप थोड़े से close हैं नई चीज सीखने के लिए आप ready नहीं हैं और मैं यहां वही बात वापस से बोल के इस वीडियो को conclude करूंगा कि हमारी personality या और लोगों की जो personality होती है उसके accordingly हम अपने office में जो है वो job assign करते हैं कि यह बंदा इस काम का है यह इस तरह के nature का है तो यह इस task के लिए ठीक रहेगा थैंक यू